Maintenance क्या होती है, Maintenance क्यों की जाती है और जो Maintenance के टाइप्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, Maintenance के बारे में ये सब जानने के लिए हमारे इस Video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस Video को। हमारे जितने भी उपकरण होते हैं उन सभी उपकरणों को सही सलामत ढंग से चलाने के लिए और उनसे पूरी एफिशिएंसी के साथ काम लेने के लिए Maintenance बहुत ही जरूरी होता है। और ये ज्यादातर Maintenance जो होती है वो एक तय शेड्यूल के हिसाब से की जाती है, लेकिन हमारे जितने भी उपकरण होते हैं इन सभी उपकरणों की जो Maintenance होती है वो एक तरीके से नहीं होती। ये Maintenance हमारे उपकरण की जो इम्पोर्टेंस है और उसकी जो जरूरत है उसके हिसाब से डिपेंड करती है कि हम इस उपकरण की जो Maintenance है वो किस तरीके से और कब कब करने वाले हैं। जो हमारे उपकरण होते हैं उनकी सही समय पे और सही से Maintenance करके हम अपने समय और पैसे दोनों की बर्बादी को बचा सकते हैं। तो जैसे कि हमने आपको बताया, जो हमारी Maintenance का मेन मोटो होता है वो हमारी मशीनों और उपकरणों की जो एफिशिएंसी है और जो लाइफ है उसको बढ़ाना होता है। तो अब बात करते हैं हम Types of Maintenance के बारे में कि Maintenance कितने प्रकार की होती है। तो देखिए, वैसे तो Maintenance बहुत प्रकार की होती है, लेकिन इस Video में हम Maintenance के उन टाइप्स के बारे में ही बात करेंगे जो इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा की जाती हैं। तो इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा Maintenance की जाती है वो preventive maintenance, predictive maintenance, corrective maintenance और breakdown maintenance होती है। तो अब इन सभी के बारे में एक एक करके हम जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं preventive maintenance, जिसको हम पीपीएम भी बोलते हैं। अब इंडस्ट्री में जो हमारे उपकरण होते हैं उन सभी उपकरणों को फ्यूचर में आने वाले किसी भी ब्रेकडाउन से बचाने के लिए ही इस preventive maintenance को किया जाता है। Preventive maintenance के दौरान हम हमारे उपकरण में ऐसी चीजों और प्रॉब्लमों को ढूंढने का प्रयास करते हैं जिनके कारण हमारे उपकरण में भविष्य में कोई भी परेशानी आ सकती है, जिससे हमारा उपकरण काम करना बंद कर सकता है या पूरी तरह से डैमेज भी हो सकता है। इसके लिए ही preventive maintenance की जाती है। अब preventive maintenance करने से पहले हमें एक शेड्यूल बनाना पड़ता है। हमारे जितने भी उपकरण होते हैं उन उपकरणों की इम्पोर्टेंस के हिसाब से अलग अलग शेड्यूल बनाया जाता है, जैसे monthly, quarterly, half yearly, yearly या वीकली। जो भी हमारे उपकरण की इम्पोर्टेंस है उसके हिसाब से ही हम ये शेड्यूल बनाते हैं। अब इस शेड्यूल के हिसाब से ही इस Maintenance को अलग अलग टूल यूज करके preventive maintenance को किया जाता है। अब preventive maintenance के जो फायदे यानी एडवांटेज है वो क्या क्या होते हैं। Preventive maintenance के कारण किसी भी उपकरण के ऊपर जो आने वाला खर्चा है उसको कम किया जा सकता है। Preventive maintenance के कारण हमें किसी भी समय ब्रेकडाउन से होने वाली समस्या से बचा जा सकता है। इसके अलावा जो preventive maintenance होती है उससे उपकरणों में अलग अलग तरह के जो लॉस होते हैं वो भी बहुत ही कम होते हैं, जिसके कारण हमारे जो उपकरण या फिर मशीनें हैं उनकी जो एफिशिएंसी है वो भी बढ़ जाती है और साथ ही हमें एनर्जी की भी सेविंग होती है। अब अगली जो Maintenance है वो है predictive maintenance. अब predictive maintenance जो होती है वो उपकरणों की हालत देखने के बाद हमें जो भी असामान्य दिखाई दे जिसके कारण हमारे जो उपकरण और मशीन है वो ब्रेकडाउन हो सकते हैं, उनको हमें दूर करना होता है। ये देखने में वैसे तो आपको पीपीएम यानी preventive maintenance की तरह ही लगेगी, लेकिन preventive maintenance में हम प्रिडिक्ट करके चलते हैं कि इस मशीन में ये चीज ऐसे है। जैसे मान लेते हैं हमारे पास कोई भी मशीन है और उसके कनेक्शन हम देखते हैं और सोचते हैं कि आगे चल के जो ये कनेक्शन है वो ढीले हो सकते हैं, लूज हो सकते हैं या आपस में हीटिंग के कारण चिपक सकते हैं। कुछ ऐसे कारण हमें देखने होते हैं और ये जो ऐसी समस्याएं होती हैं उनको दूर करना होता है। जैसे कि हमने एक जगह पे कोई उपकरण लगा रखा है, उसके साथ में एक दूसरा उपकरण भी लगा है, तो हमें प्रिडिक्ट करना पड़ता है कि ये दोनों उपकरण साथ साथ सही से काम करेंगे या हमें इनको अलग अलग करने की जरूरत है। तो इसको ही हम predictive maintenance कहते हैं। predictive maintenance में हमें मशीनों के सभी पैरामीटर या फिर जो पॉइंट होते हैं वो मैनुअली चेक करने होते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम Transformers की predictive maintenance कर रहे हैं तो ऐसे में हमें Transformers में Transformers का ऑयल, Transformers के जो टेम्परेचर होते हैं वो, ऑयल लेवल, ब्रीदर और लीकेज, इसमें अगर हमें कुछ भी असाधारण मिलता है या फिर लगता है कि हाँ हमारे Transformers में आगे चल के लीकेज हो सकती है या फिर जो हमारा Transformers है वो अपना टेम्परेचर सही से मेंटेन नहीं रख सकता, तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। अब predictive maintenance के जो एडवांटेज है वो देख लेते हैं। इस Maintenance से हमारा जो खर्च है वो बचता है। इस Maintenance से भी मशीन के ब्रेकडाउन होने के चांस बहुत ही कम होती है। predictive maintenance से हम जो हमारी मशीनें हैं उनकी प्रॉब्लम को बहुत ही जल्दी पता लगा सकते हैं। इसके बाद देखते हैं हम करेक्टिव Maintenance. करेक्टिव Maintenance में हम हमारी मशीनों में जो भी समस्या होती है और उस समस्या के जो भी कारण होते हैं उन कारणों को ढूंढ के उसकी जड़ को ही खत्म किया जाता है, ताकि ये जो समस्या है बार बार हमारी मशीन में देखने को ना मिले। इसीलिए इसको करेक्टिव Maintenance कहा जाता है। करेक्टिव Maintenance में सभी उपकरणों में टाइम टू टाइम ये देखा जाता है कि कोई ऐसा कारण तो नहीं है जिससे हमारी कोई भी समस्या बार बार पैदा हो रही है। जैसे मान लीजिए हमारी कोई एक मोटर है, वो अगर बार बार जल जाती है यानी उसकी वाइंडिंग जल जाती है, तो हमें ये देखना होगा कि ऐसे कौन से कारण है जिसके कारण हमारी जो ये मोटर की वाइंडिंग है वो बार बार जल रही है, और फिर उस कारण को ढूंढ के ही हमें दूर करना होता है। अब करेक्टिव Maintenance के जो फायदे हैं वो देख लेते हैं। इस Maintenance में समस्या का जो असली कारण है वो खोजा जाता है। इसके कारण से आगे फ्यूचर में ऐसी समस्याएं बार बार आने से छुटकारा मिलता है। करेक्टिव Maintenance में जो असल प्रॉब्लम होती है उस पर ही ध्यान दिया जाता है। ऐसे में जो हमारे समय की बर्बादी है वो भी बच जाती है।
तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दें, हमने आप लोगों के लिए एक eBook बनाया है जिसमें आप single phase three phase motor के स्टार्टर के सभी प्रकार के बारे में सीख सकते हैं। साथ ही मोटर के लिए वायर, एमसीबी, कॉन्टैक्टर का सिलेक्शन कैसे किया जाता है, इसके अलावा sodium vapour, mercury vapour lamp के कनेक्शन किस तरीके से किए जाते हैं, साथ ही इलेक्ट्रिकल की और भी बहुत सारी जानकारियाँ आपको इस eBook में मिलेंगी जो आपको इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू की प्रिपरेशन करने में मदद करेंगे। साथ ही अगर जॉब करते हैं तो भी आपको ये eBook बहुत ही काम आने वाली है। तो हमारी इस eBook को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जा सकते हैं।
अब अगली जो Maintenance होती है वो है breakdown maintenance. अब breakdown maintenance में जब कोई भी हमारी मशीन काम करना बंद कर देती है या सही से काम नहीं करती, उसको ठीक करके हमें फिर से काम करने लायक बनाने को ही breakdown maintenance कहते हैं। यानी कि जब हमारी कोई भी मशीन ब्रेकडाउन होकर बिल्कुल बंद हो जाए, काम करना बंद कर दे और फिर उसको हमें दोबारा से जो चालू करना पड़ता है उसके लिए जो हम Maintenance करते हैं उसको ही breakdown maintenance कहते हैं। जैसे मान लीजिए हम किसी भी मशीन पे काम कर रहे हैं हमारी इंडस्ट्री में, अगर वो हमारी मशीन काम करना बंद कर देती है तो हमारी जो इंडस्ट्री में है उसका प्रोडक्शन या फिर जो ऑपरेशन है वो सारा का सारा रुक जाएगा। और अगर प्रोडक्शन और ऑपरेशन रुक जाता है तो ऐसे में बहुत सारे पैसे का नुकसान हो सकता है। इसके लिए हमें बहुत ही जल्दी जल्दी हमारी मशीन में प्रॉब्लम ढूंढ के इसकी Maintenance करनी होती है। जैसे उदाहरण के लिए बताएं तो मान लीजिए हमने कोई एक कंप्रेसर लगा रखा है और उस कंप्रेसर में कोई खराबी आने के कारण वो कंप्रेसर बंद हो गया है, तो ऐसे में उस कंप्रेसर के साथ जितने भी उपकरण जुड़े होंगे वो सारे के सारे उपकरण काम करना बंद कर देंगे। तो ऐसे में जो हमारी पूरी इंडस्ट्री है वो पूरी की पूरी इंडस्ट्री ही ठप हो जाती है। तो इसीलिए हम breakdown maintenance करते हैं। अब इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इलेक्ट्रिकल पैनल कितने प्रकार के होते हैं तो इसके लिए आप हमारी राइट वाली Video देख सकते हैं। और अगर आप Transformers का जो SOP यानी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी लेफ्ट वाली Video देख सकते हैं।